डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, क्षुद्रग्रह Kamo'oalewa. हाल ही में नेचर एस्ट्रोनॉमी में एक अध्ययन प्रकाशित हुआ। इसमें वैज्ञानिकों ने सुझाव दिया कि क्षुद्रग्रह Kamo'oalewa वास्तव में चंद्रमा का एक टुकड़ा हो सकता है। इनके अध्ययन में क्षुद्र ग्रह की संरचना और प्रक्षेप पथ का विश्लेषण करने के लिए डेटा संचालित मॉडल का उपयोग किया गया है। चलिए अब जानते हैं Kamo'oalewa के बारे में। इसे हवाई में पैन स्टार्स टेलीस्कोप के माध्यम से 2016 में खोजा गया था। Kamo'oalewa एक ऐसा शब्द है जो एक हवाई यान चैंट का हिस्सा है, अर्थात एक घूमता हुआ अंतरिक्ष का टुकड़ा है। यह पृथ्वी के अर्ध उपग्रहों में से एक है। यह एक अंतरिक्ष चट्टान की भांति है जो सूर्य की परिक्रमा करता है, लेकिन पृथ्वी के अपेक्षाकृत नजदीक मौजूद होती है। क्षुद्रग्रह सामान्यतः फेरिस व्हील के आकार के होते हैं, जिनका व्यास 150 से 190 फीट के मध्य होता है। गौरतलब है कि इसके छोटे आकार के कारण इस अर्ध उपग्रह का अध्ययन करना वैज्ञानिकों के लिए कठिन रहा है। यही कारण है कि इसके बारे में अब तक बहुत कम जानकारी उपलब्ध थी। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Kamo'oalewa के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे साल 2016 में खोजा गया था। दो, क्षुद्रग्रह सामान्यतः फेरिस व्हील के आकार के होते हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।